हेलो परिंदो, कैसे हो आप लोग और आप लोगों की पढ़ाई कैसी चल रही है? क्लास टेंथ, यदि आप क्लास टेंथ में पढ़ते हैं और अभी तक आप लोगों ने क्लास टेंथ साइंस का वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग क्या करेंगे, चैनल की प्लेलिस्ट पर जाएंगे, क्लास टेंथ साइंस नाम से एक प्लेलिस्ट है और उस प्लेलिस्ट पे हमने सारे चैप्टर्स को पढ़ा दिया है सिर्फ एक वीडियो में, ठीक है। और उसमें एक जो चैप्टर है ना आप लोगों का बायोलॉजी का, जैव प्रक्रम, <coughs> sorry life process, life process video ना हमारा बहुत हिट हुआ है, करीब चालीस पचास हजार लोगों ने उसको देखा है, ठीक है। तो आप लोग जाइए सारे लेक्चर्स को देख लीजिए, ठीक है। डीमोटिवेट आप लोग नहीं होइएगा क्योंकि bioaman आपके साथ है। आज हम लोग पढ़ेंगे प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, ठीक है। ये जो चैप्टर है ना, डिफिकल्ट नहीं कह सकते, बहुत सिंपल होता है, बहुत इजी है और आपको पता होना चाहिए सिंपल चीज़ें, इजी चीज़ों को करना ना बहुत कठिन काम होता है। जैसे हमको लगता है ना डेली एक सेब खाएंगे और डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, सिंपल है, कोई खाता है नहीं खाता। हमको पता है मॉर्निंग वॉक करने जाएंगे, क्या होगा, <coughs> बहुत ढेर सारे रोगों से हम मुक्त रहेंगे। कोई जाता है नहीं जाता, आसान काम है, कोई नहीं करता, ठीक है। इसलिए चैप्टर आसान लग रहा होगा आपको, लेकिन जब आप एग्जाम में लिखने जाएंगे ना तो आपके होश उड़ जाएंगे, ठीक है। तो बड़े गौर से इन सारी चीज़ों को आप लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग हेडिंग डालिए, प्राकृतिक <coughs> संसाधन। असल बात मुझे खांसी आ रही है और इसी वजह से मैं बच्चों को <coughs> पढ़ा नहीं पा रहा था, ठीक है। लेकिन अब खांसी का इंतज़ार हम कब तक करते रहेंगे, है ना, कब तक हम वेट करेंगे। पाँच छः दिन हो गए हैं, अब इतना तो वेट नहीं किया जा सकता ना, आप लोगों का भी फ्यूचर है। चलो <coughs> प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं। आपका NCERT बोलता है कि प्रा, वो प्राकृतिक रूप से प्राप्त वस्तुएं जिनका उपयोग मानव द्वारा होता है प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। प्राकृतिक संसाधन मतलब क्या होता है? संसाधन का मतलब क्या होता है? किसी प्रकार का साधन है। प्राकृतिक मतलब प्रकृति से प्राप्त, है ना। प्राकृतिक यानी कि प्राकृतिक रूप से प्राप्त वस्तुएं, ठीक है। तो हम लोग इसमें प्राकृतिक साधन में क्या लिखेंगे कि प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक रूप से प्राप्त वस्तुएं, ठीक है। अब प्राकृतिक रूप से मतलब कि उनको प्रकृति ने दिया है, <coughs> समझ रहे हैं, उनको प्रकृति ने दिया है। प्राकृतिक रूप से प्राप्त वस्तुएं जिनका उपयोग मानवों द्वारा होता है, वस्तुएं जिनका उपयोग मानवों द्वारा, अभी समझना, अभी समझाऊंगा, ठीक है, क्या होता है, मानवों द्वारा होता है, प्राकृतिक संसाधन कहलाता है।
अब समझ नहीं आया कि प्राकृतिक रूप से प्राप्त वस्तुएं, ये बताओ भैया, जब तुम पैदा हुए तो, तो क्या पेड़ लेकर के पैदा हुए थे? हैं? पेड़ तो पृथ्वी में पहले से ही था, मिट्टी पहले से थी, हवा पहले से थी, पानी पहले से था, ये सब किसने दिया? ये सब दिया प्राकृतिक ने। किसने? प्राकृ-, प्रकृति ने, जिसको हम लोग नेचर बोलते हैं, ठीक है। तो प्राकृतिक संसाधन क्या हुए कि प्राकृतिक रूप से प्राप्त वस्तुएं जिनका उपयोग मानवों द्वारा होता है। पेड़ का उपयोग मानव करता है, पानी का उपयोग मानव करता है, पेट्रोलियम का उपयोग मानव करता है, कोयला का उपयोग मानव करता है, सभी चीजें तो करता है, है ना। तो वो हुए प्राकृतिक संसाधन। अब उदाहरण ले लीजिए, है ना, जैसे अब आपने आपसे पूछ लिया गया कि भैया बताओ जैसे कौन कौन सी चीजें का उपयोग करते हैं, <coughs> ठीक है। जैसे आप करते हैं जल का उपयोग, किसका उपयोग? जल का उपयोग, फिर मृदा का उपयोग, फिर वायु का उपयोग, फिर आप करते हैं वन्य यानी कि जंगल का उपयोग करते हो, बताओ करते हो कि नहीं? जंगली जानवर लाते हो मेडिसिन्स के लिए, वहां से पेड़ पौधों को लाया जाता है, ठीक है, वन्य जंगल हो गया, <coughs> है ना। फिर आपका हो गया पशु हो गया, पशुओं का उपयोग, पशु थोड़ी ना आप लेकर के आए हो, है ना। फिर हो गया पेट्रोलियम, पेट्रोलियम भी प्रकृति से, प्रकृति में पाया जाता है, ठीक है, आदि, कोयला हो गया आदि, क्या हुए? प्राकृतिक संसाधन हुए, ठीक है, प्राकृतिक संसाधन। अब देख लीजिए जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अनवीनीकृत, अनवीनीकृत संसाधन, एक होता है नवीनीकृत संसाधन। पहला होता है अनवीनीकृत संसाधन, ठीक है, पहला क्या हुआ आपका? अनवीनीकृत संसाधन। अनवीनीकृत संसाधन क्या होते हैं कि ये बहुत सीमित मात्रा में पाए जाते हैं, यानी कि ये प्राकृतिक संसाधन तो होते ही हैं लेकिन ये सीमित मात्रा में पाए जाते हैं। जो आपके अनवीनी संसाधन होते हैं ये क्या होते हैं? ये बहुत सीमित मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है, ये बहुत सीमित मात्रा में पाए जाते हैं। अब आप लोग इसको बढ़ा चढ़ा के लिखेंगे, फिर से लिखेंगे अनवीनीकृत बहुत सीमित मात्रा में पाए जाते हैं, ये आपके प्राकृतिक संसाधन होते हैं। अब आपने कभी सोचा है कि आखिरकार कौन कौन सी चीजें जो सीमित मात्रा में पाई जाती हैं? <coughs> बताइए। जल, जल सीमित मात्रा में पाया जाता है, जल तो बहुत अपार भरा है। जंगल, जंगल सीमित मात्रा में पाया जाता है, जंगल भी बहुत भरा है। तो आखिरकार कौन सी चीजें हैं जो सीमित मात्रा में पाई जाती हैं? बाबू तेल, पेट्रोलियम जिसको बोलते हैं, बताइए जो आपका पेट्रोलियम है वो सीमित मात्रा में पाया जाता है कि नहीं, बताइए।
नीचे से एक दिन पेट्रोलियम खत्म हो जाएगा, फिर क्या पेट्रोलियम बना पाओगे? नहीं बना पाओगे ना। तो पेट्रोलियम हमारा सीमित मात्रा में पाया जाता है। और हो गया हमारा कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, कोयला हो गया, फिर आपका खनिज हो गया, ठीक है, फिर लोहा हो गया, फिर सोना चांदी हो गया। बताइए सोना चांदी क्या है? सोना चांदी भी तो सीमित मात्रा में पाई जाती हैं। तो ये सब चीजें क्या हुई? ऐसे संसाधन जो पृथ्वी पर सीमित मात्रा में पाए जाते हैं उनको अनवीनीकृत संसाधन कहते हैं। क्या कहते हैं? अनवीनीकृत संसाधन कहते हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं? सभी लोग बोलो, <coughs> सभी बच्चे बोलो, समझ में आया? बिल्कुल आया। चलो नेक्स्ट आता है हमारा नवीनीकृत संसाधन, ठीक है। अनवीनीकृत संसाधन देख लिए, अब देखते हैं नवीनीकृत संसाधन, ठीक है। नवीनीकृत संसाधन क्या होते हैं? नवीनीकृत संसाधन ऐसे संसाधन जो असीमित मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। ऐसे संसाधन पृथ्वी पर पाए जाने वाले ऐसे प्राकृतिक संसाधन जो असीमित मात्रा में पाए जाते हैं, जो असीमित मात्रा में, असीमित मात्रा में पाए जाते हैं, नवीनीकृत संसाधन कहलाते हैं, ठीक है। तो बताओ अनवीनीकृत और नवीनीकृत दोनों चीज लिख लोगे ना। अब इसके <coughs> एग्जाम्पल दे दूं आपको, ठीक है, कि प्रकृति में कौन सी चीजें हैं जो असीमित मात्रा में पाई जाती हैं। पहले आता है आपका वायु। बताइए जो हवा होती है क्या वो सीमित है? हवा क्या लिमिटेड है? नहीं लिमिटेड है, बिल्कुल। फिर मृदा, जो आपकी मिट्टी है क्या वो लिमिटेड है? बताइए, नहीं लिमिटेड है। फिर आपका आ गया जल, फिर क्या हो गए जीव, फिर क्या हो गया वन्य, जिसको हम लोग जंगल बोलते हैं। ये सारी चीजें क्या हैं? ये सारी चीजें लिमिटेड नहीं है, ठीक है। ये सारी चीजें क्या है? ये सारी चीजें लिमिटेड हमारी पृथ्वी पर नहीं है, वो सॉरी लिमिटेड है, वो अरे गलत बोल गए, लिमिटेड नहीं है, है ना, अनलिमिटेड है, अनलिमिटेड है, ठीक है। चलो यहां तक समझ में आया? किसी बच्चे को यहां तक कोई दिक्कत? देखो बता दूं, बच्चे देख तो बहुत लेते हैं, दो दो हजार, तीन तीन हजार, <coughs> लेकिन लाइक रहती पैंतीस और चालीस लाइक, पचास लाइक, साठ लाइक। <coughs> भैया bioaman के लिए ना एक लाइक करके जाना, वीडियो पसंद ना आए ना तो डिसलाइक करके जाना, ठीक है ना। मैं कहता हूं पसंद ना आए तो डिसलाइक कर देना, और यदि वीडियो पसंद आए ना तो लाइक करके ही जाना। सभी बच्चे, सभी बच्चों से विनम्र निवेदन है, ठीक है, हाथ जोड़कर मैं निवेदन करता हूँ, वीडियो को लाइक करेंगे या फिर वीडियो को डिसलाइक करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं प्रदूषण क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले अब हम लोग इसमें देख लेते हैं प्रदूषण, जिसको हम लोग पॉल्यूशन के नाम से जानते हैं। प्रदूषण क्या होता है? आपका NCERT बोलता है कि प्राकृतिक संसाधनों का दूषित होना प्रदूषण कहलाता है। बिल्कुल सही बोला है, छोटे से डिफिनीशन में बोला है, यानी कि ये जो प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है, देखो प्राकृतिक संसाधनों का, प्राकृतिक, प्राकृतिक संसाधनों का दूषित होना प्रदूषण कहलाता है। अब प्रदूषण को आप और बढ़ा चढ़ा के लिख सकते हैं, आप और डिफिनीशन पढ़े होंगे, ठीक है। <coughs> यहाँ पर देख लीजिए, वायु है, मृदा है, जैसे वायु है यानी कि हवा है, मिट्टी है, ये क्या होती है, ये अगर दूषित होने लगी, वायु में वायु प्रदूषण होने लगा, है ना, मृदा पॉल्यूशन होने लगा, सॉइल पॉल्यूशन, तो क्या इन चीज़ों, अगर ये चीज़ें दूषित होने लगी ना, तो हम लोग उसको बोल देते हैं प्रदूषण। सिर्फ प्राकृतिक संसाधन, जो प्राकृतिक चीजें जिस जो प्रकृति ने दिया है, यदि वो दूषित होने लगी, संदूषित होने लगी, तो हमने क्या बोला कि ये प्रदूषण हो गया इसमें, ठीक है। सर एक बार आवाज चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, जो प्रदूषण होता है, प्रदूषण तीन प्रकार का होता है, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और वायु प्रदूषण, ठीक है। पहला क्या होता है, पहला होता है जल प्रदूषण, फिर आपका होता है वायु प्रदूषण, फिर आपका होता है मृदा प्रदूषण, ठीक है। बताओ समझ में आए सभी बच्चों को, कोई दिक्कत किसी को बताइए। जो पॉल्यूशन होता है, पॉल्यूशन क्या कहेंगे भैया, एक शब्द में डिफिनीशन है, NCERT एक शब्द में बोल दिया कि क्या बोलता है कि प्राकृतिक संसाधनों का दूषित होना प्रदूषण कहलाता है, ठीक है। अब आप लोगों का काम है, आप लोग डालेंगे हेडिंग, और वो हेडिंग है प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन की आवश्यकता, ठीक है। क्या हेडिंग डालेंगे, प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन की आवश्यकता, ठीक है। और जो बच्चे लेट के देख रहे हैं ना, उठ जाओ, लेट के कोई नहीं देखेगा, कान खोल के सुन लेना, ठीक है, कोई लेट के नहीं देखेगा, समझ लेना। चलो, प्राकृतिक संसाधन के प्रबंधन की व्यवस्था आवश्यकता में आप लोग पहला नंबर लिखेंगे, हेडिंग डालिए, नीचे लिखेंगे नंबर एक, प्राकृतिक संसाधनों के संपोषित विकास के लिए, ठीक है। जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं उनका प्रबंधन किया जाता है, उनका बचाव किया जाता है, उनका रख रखाव की जाती है, उनकी देखभाल की जाती है। क्यों की जाती है? क्योंकि प्राकृतिक संसाधनों के संपोषित विकास के लिए। नेक्स्ट आता है जैव विविधता को बचाने के लिए। जैव विविधता क्या होती है? जैसे कोई जीव है यहाँ पर पाया जाता है, यहाँ के जंगल को हमने उड़ा दिया, वो जीव खत्म हो गया।
कोई समुद्र का एरिया है, उस जगह कोई ऐसा जीव पाया जाता है जो पूरे समुद्र में नहीं पाया जाता है, पूरे पृथ्वी पर नहीं पाया जाता है, उस समुद्र के एरिया में हमने केमिकल डाल के कुछ कर दिया, वो खराब हो गया। तो जैव विविधता को बचाने के लिए। सेकंड है पारि-, पारिस्थितिकी तंत्र को बचाने के लिए। पारिस्थितिकी तंत्र को कैसे बचाएंगे? जैसे हमने क्या किया, प्राकृतिक संसाधन है, प्राकृतिक संसाधन जैसे हमने जंगल को काट दिया। अब जंगल को काट दिया, आप लोग समझो इस समय बहुत ज़्यादा एक दिक्कत आती है, आप लोग सुने होंगे जो मवेशी होते हैं, जो गाय भैंस होते हैं, जो खुले गाय गाय भैंस होते हैं, है ना, वो क्या इधर उधर टहलते रहते हैं, लोगों की फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है, उनको लोग मारते रहते हैं, उनका एक्सीडेंट हो जाता है, मर जाते हैं। आप लोग बताइए मुझको एक बात बताइए, देखो प्राकृतिक संसाधन का प्रबंधन नहीं हुआ, आपने जंगल काटा, जो गाय भैंस जो शेर थे, सी आर वी आर होते हैं ना, गांव की तरफ मिल जाते हैं कभी कभी <coughs> ऐसे हुक्की माए बोला करते हैं ना, हुक्की माए हुक्की माए ना चिल्लाया करते हैं। तो क्या होता है, देखो हमने जंगल काटा, अब जंगल नहीं रहेगा तो भैया सियार कहाँ जाएगा, शेर तो होते नहीं, शेर तो बहुत बड़े बड़े जंगल में, सियार कहाँ जाएगा, लोमड़ी कहाँ जाएगी, फॉक्स है ना, बारहसिंगा, लकड़बग्घा, ये सब कहाँ जाएंगे, ये सब आपके घर में आके रहेंगे, आपके खेतों का चारा खाएंगे, फिर आप लोग उनको मारेंगे। तो हमने क्या किया, हमने जो प्राकृतिक संसाधन थे ना उनको, उनका प्रबंधन नहीं किया, उनको काट के बैठा दिया, ठीक है। चलिए फिर आप चौथा नंबर में लिखेंगे प्राकृतिक संसाधनों को दूषित होने से बचाने के लिए इसका प्रबंधन किया जाता है। हम लोग ऐसा कुछ करते हैं कि जो हमारे प्राकृतिक संसाधन है वो दूषित ना हो, वो इन्फेक्टेड ना हो। वो इन्फेक्टेड किस तरह से होते हैं, अब जैसे इन्फेक्टेड ऐसे होंगे कि वायु है, वायु में वायु प्रदूषण हो गया, मिट्टी में आप केमिकल डाल दिए, मृदा प्रदूषण हो रहा है, जंगल है, जंगल में आपने क्या आग वाग लगा दिया, पूरा जंगल जल गया, बताओ बहुत ढेर सारे जीव जंतु मर जाते हैं। तो इसलिए प्राकृतिक प्रदूषण से बचाया भी जाता है। फिर आप लोग लिखेंगे ब्रैकेट करके कि प्राकृतिक संसाधनों का ऐसा ऐसा सुनियोजित उपयोग जिससे ये अनंत काल तक चलता रहे। यानी कि जो प्राकृतिक संसाधन हैं, प्राकृतिक संसाधन यानी कि जो हमको प्रकृति ने दिया है, क्या किया है, जो हमको प्रकृति ने दिया है, हम क्या करते हैं, जो हमको प्रकृति ने दिया है ना उसका हम थोड़ा थोड़ा उपयोग करें ताकि वो क्या हो, आने वाले पीढ़ी यानी कि अनंत काल तक वो टिका रहे, अनंत काल तक वो बचा बचा रहे। अब यदि हम आज जंगल खत्म कर देंगे, आज ही सब लकड़ी का उपयोग कर लेंगे तो क्या होगा, हमारी जो आने वाली अगली पीढ़ी है यानी कि जो मेरे बच्चे होंगे वो क्या उपयोग करेंगे, और जो मेरे बच्चों के बच्चे होंगे वो क्या उपयोग करेंगे, आपके भी तो बच्चे होंगे ना, वो क्या उपयोग करेंगे बताओ, सोचो, ऐसा सोचो। आप अभी हो ना, अभी तुम लोग हो क्लास टेंथ में हो, गाड़ी वाड़ी तो मिलती ना होगी, मिलती होगी, हैं कुछ बच्चे हो गाड़ी वाड़ी, तो क्या गाड़ी मिलती, बाइक मिलती है, बाइक से जाते हैं। अब एक बार ये सोचो, है ना, फनी मोमेंट है, एक बार ये सोचो कि यदि तुम बाइक से जाओगे तेल खर्चा होगा, और जब तेल खर्चा होगा तो क्या होगा, वहां से तेल खत्म हो जाएगा नीचे से, जब नीचे से तेल खत्म होगा तुम्हारे बच्चे जब पैदा होंगे वो क्या चलाएंगे, हैं? सोचो ना। <laughs> थोड़ा दिमाग का ढक्कन खोलो भैया। और हम खुलवाते हैं, बिल्कुल हम खुलवाते हैं दिमाग का ढक्कन। हम पता है कहाँ खुलवाते हैं? Bioaman motivation पर, जो हमारा दूसरा चैनल है, और उस चैनल की जो लिंक है ना वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दी गई है, ठीक है। तो आप लोग bioaman motivation चैनल को जाएंगे, वहाँ पर motivational वीडियोस को देखेंगे, ठीक है। ये हुआ। अब हम लोग पढ़ेंगे गंगा कार्य परियोजना के बारे में, ठीक है। एक आप लोग देख सकते हैं कि पर्यावरण को बचाने के लिए राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय अधिनियम हैं, ठीक है। नीचे आप लोग लिख लीजिए प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन की आवश्यकता को नी-, के नीचे लिखिए कि पर्यावरण को बचाने के लिए राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय नियम है, ठीक है। चलिए अब इसको मिटा दे बच्चे, इसको मिटा देते फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। कितना प्यारा लिखा है यार, है ना, प्यारा लिखा है ना। चलो, कर हर मैदान फतेह, ठीक है। तुम लोगों को पता है हर मैदान फतेह करना है, हर मैदान को क्या करना है, जीतना है, ठीक है। और तुम लोग कौन जितवाएगा? bioaman, क्योंकि bioaman ना तुम लोगों के साथ है, है ना। चलो हेडिंग डालेंगे अब बच्चे गंगा कार्य परियोजना के बारे में। क्या है गंगा कार्य परियोजना, बताइए। पढ़े हैं? नहीं पढ़े होंगे, नाम सुने होंगे। गंगा कार्य परियोजना, तो भैया आपका NCERT क्या बोलता है कि इस योजना को सन 1986 में शुरू किया गया। 1986 में। क्यों? क्योंकि जो गंगा नदी थी, गंगा नदी, इसमें क्या हो रहा था, इसमें हमारा बहुत प्रदूषण हो रहा था, जिसके कारण से यह कार्य परियोजना शुरू किया गया। इसका मोटिव क्या था? गंगा और यमुना जो प्रोजेक्ट आए थे, इनका मोटिव क्या था? इनका मोटिव वही बताएंगे। इनका मोटिव ये था कि जो आपके सीवेज प्लांट होते हैं ना, वाहित मल संयंत्र, उसको बनाना। सीवेज प्लांट का मतलब जो जैसे महानगरों से व्यर्थ गंदा जल है ना, गंदे जल को सीधे क्या करते, सीधे नदी में मिला देते। नहीं, सीधे ना मिलाओ, प्लांट बना के उसको रिसाइकल करो फिर मिलाओ, ऐसे। तो इस परियोजना में यही हुआ था। तो क्या लिखेंगे कि इस परियोजना को 1986 ईस्वी में गंगा स्तर को सुधारने के लिए बनाया गया, ठीक है, क्योंकि गंगा के जल की गुणवत्ता लगातार कम हो रही थी तथा प्रदूषण ज्यादा हो रहा था, और गंगा में पाए जाने वाले जीवों को बहुत हानिकारक हो रही थी, ठीक है। क्या हो रहा था, इसमें प्रदूषण ज्यादा हो रहा था। गंगा नदी में क्या हो रहा था, प्रदूषण ज्यादा हो रहा था। और जो इसकी जल है ना, जल की जो गुणवत्ता है, जल की गुणवत्ता कम हो रही थी, लगातार कम होती जा रही थी, ठीक है। फिर इसमें ना, इस कार्य परियोजना में करोड़ों रुपए का खर्चा आया, करोड़ों रुपए का ये आपका प्रोजेक्ट था, ठीक है। करोड़ों रुपए प्रोजेक्ट को खर्चा करके गंगा कार्य परियोजना को चालू किया गया। फिर आपका NCERT क्या बोलता है कि इस परियोजना में प्रदूषण नियंत्रण के साथ साथ सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट से निकलने वाले गंदे जल का उपयोग, ठीक है। तो इस प्लांट में क्या किया गया, इस कार्य परियोजना में क्या किया गया, सीवेज प्लांट, ठीक है, जो महानगरों से गंदा जल होता है, व्यर्थ जल होता है, उसका प्रयोग किया गया sewage treatment, sewage treatment plant, sewage treatment plant को बनाया गया। और उससे जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट से जो जल निकलता है, उस जल को सिंचाई के लिए प्रोत्साहित किया गया, ठीक है। उसको लगाया गया, इससे पानी से सींच लो अपना खेत, न्यूट्रिशंस मिलेंगे, ठीक है, भारी मात्रा में। तो ये था हमारा गंगा कार्य प्रोजेक्ट, ठीक है। गंगा के कार्य प्रोजेक्ट में ये हमको बताया गया था, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं, एक वर्ड आता है हम लोगों ने, हम लोगों में पर्यावरण को बचाने के लिए तीन प्रकार के आर होते हैं, समझ लेना, ठीक है। और ये बहुत बहुत काम आता है कहीं बाहर, ठीक है। और ये चैप्टर ना बताऊं, एक सेकेंड लिख लिख दूं, पर्यावरण के बचाने के लिए थ्री आर इनको बताना होता है, ठीक है। देखो, जब किसी बड़े स्टेज पे जाओगे ना, बड़े स्थान पर, तो वहां पर क्या होते हैं पता है, बड़े बड़े लोग होते हैं, और बड़े बड़े लोगों की एक्टिविटी जो होती है ना, वो बिल्कुल अलग होती है, बिल्कुल भिन्न होती है। वहाँ तुम लोग, अब जैसे सपोज दैट तुम लोग हो, ज़्यादा मतलब बात को वो मत लेना, तुम लोग हो किसी बड़े रेस्टोरेंट में जाओ, वहाँ पे देखोगे सीधे बड़े बड़े लोग आएंगे, और तुम पता है अपने आप को थोड़ा सा बड़ा छोटा महसूस करोगे, यार बताओ हमको ऐसे खाना नहीं आता है, हम तो ऐसे, हम कैसे खाएंगे, ये होगा वो होगा। तो ये सब जो चैप्टर्स है ना, सभी चीज़ें सिखाएंगे आपको, ठीक है। अब ये बताओ थ्री आर का मतलब क्या होता है, हैं? कहीं पे लिखा होता है, आप लोग इसके पहले का जो चैप्टर पढ़े थे, ठीक है, उस चैप्टर मैंने आपको बताया था ना, कुछ डिब्बा होते हैं प्लास्टिक के, कलर्ड डिब्बे होते हैं, लाल डिब्बा, पीला डिब्बा, काला डिब्बा, उसमें क्या क्या डाला जाता है बताओ, बताइए जितने बच्चों ने अगर बताओ। मैं तुमसे पूछना चाहता हूं कि उस डिब्बे का नाम बताओ। एक डिब्बा मैंने दे दिया तुमको, नीला डिब्बा और काला डिब्बा। नीले डिब्बे में कौन सा पदार्थ डाला जाता है और काले डिब्बे में कौन सा पदार्थ को डाला जाता है? पन्नी डाला जाता है, प्लास्टिक डाला जाता है, कांच डाला जाता है, बताओ। ठीक है, चलो थ्री आर का मतलब क्या होता है? थ्री आर का मतलब होता है आपका रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल। क्या होता है? रिड्यूस, रिड्यूस, रिड्यूस फिर रीयूज फिर रिसाइकल, ठीक है, रिड्यूस रीयूज रिसाइकल, ठीक है, ये हो गया आर, आर और आर। रिड्यूस का मतलब क्या होता है, जो, जो हम चीजें उपयोग में ला रहे हैं उसको हम रिड्यूस कर दें, यानी कि उसका प्रयोग कम कर दें, ठीक है। रिड्यूस का मतलब होता है कम उपयोग, किसी भी चीज का है उसका उपयोग हम लोग कम कर दें। जैसे ये बताओ, टोटी रहती है, टोटी खुली रहती है, अगर बूंद बूंद पानी टपकता रहता है, बिना वजह बिना फालतू का हम लोग <coughs> क्या करते हैं, पंखा को चलाए रहते हैं। गर्मी में भी ज्यादा ठंडी लग रही है तो क्या करेंगे, स्वेटर नहीं पहनेंगे, जैकेट नहीं पहनेंगे, क्या पहनेंगे, हीरोगिरी दिखाने के लिए शर्ट पहनेंगे, फिर जाएंगे आग जलाएंगे, फिर क्या करेंगे, हीटर जलाएंगे, तापेंगे बैठ के। तो ये सब क्या हो रहा है, इसका प्रयोग संसाधन का कम करो, ठीक है। फिर आता है रीयूज। रीयूज का मतलब होता है पुनः चक्रण, पुनः चक्रण यानी कि कोई चीज है तो आप उसको भगाइए नहीं, यदि वो पुनः से ए, उसका हम लोग उपयोग कर सकते हैं तो किसी भी तरह, जैसे कुछ आपके डिब्बे उब्बे हो गए ना, इधर उधर टूटे फूटे थोड़ा सा, तो उनको हम लोग क्या कर सीधे भगा देते नहीं, क्योंकि वो क्या, वो खराब हो जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे वो, इसलिए उनको रखो, ठीक है, बार बार ना वो करो। जैसे एक बॉटल है, एक बॉटल को आप लोग फेंक देते हैं आसानी से, अब उस बॉटल अगर वो खराब हो गई बॉटल, उसको रिसाइकल करने में बहुत ऊर्जा लगती, बहुत पैसा लगता है, जितना पैसा लगे उतने में दो तीन बॉटल वो बन जाएंगी, इसलिए वो बॉटल पड़ी रहती है पर्यावरण में, पर्यावरण को प्रदूषित करती है। इसलिए बोला जाता है इन चीजों को सीखो। और रिसाइकल का मतलब क्या होता है, पुनः उपयोग, ठीक है, पुनः उपयोग, रिसाइकल, कि कोई चीजें हैं यदि हम उनका पुनः उपयोग कर सकते हैं तो हम उसको बार-बार रिसाइकल करते रहेंगे। तो ये हुआ आपका थ्री आर, और ये आपको बड़ी-बड़ी जगह पर देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगली बार से थ्री आर देखोगे ना समझ जाओगे, reduce reuse recycle, reduce reuse recycle. अब आपका अगला पॉइंट आता है संपोषित विकास क्या होता है। क्या आता है, संपोषित विकास, ठीक है, संपोषित विकास क्या होता है। जिंदगी में इतना बड़ा काम करो ना, इतना बड़ा काम करो ना कि लोग तुम्हारे तुम्हें काम से जाने, तुम्हारे नाम से नहीं, तुम्हारे काम से, ठीक है। पूरी दुनिया में ना तुम्हारे काम की ना डंका हो, पूरी दुनिया ना तुम्हें तुम्हारे काम से जाने। करो, बड़ा करो, तुम लोग करोगे, फ्यूचर में ना एक एम बनाओ, अपने जीवन जीने का, अपने जिंदगी को जीने का ना एक एम बनाओ, एक लक्ष्य बनाओ, आखिरकार मैं क्यों जी रहा हूँ, तब बहुत कुछ करोगे। NCERT क्या लिखते हैं संपोषित विकास के लिए कि ऐसा विकास जो पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए मनुष्य की वर्तमान आवश्यकताओं की पूर्ति और विकास के साथ साथ भावी संतति के लिए संसाधनों का संरक्षण करती है, उसे संपोषित विकास कहते हैं। यानी कि ऐसा, ऐसा विकास जो पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए, पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है और मनुष्य की वर्तमान आवश्यकताओं को वो पूरा भी करता है और विकास भी करता है, साथ साथ हमारे आने वाली अगली पीढ़ी को लिए, भावी संतति के लिए संसाधनों का संरक्षण भी करता है, उनको बचाकर रखता है, उसी को बोलते हैं संपोषित विकास। अब आप लोग इसको अपने भाषा में लिखेंगे। इसका उद्देश्य क्या होता है तो देख लो, <clears throat> पर्यावरण को नुकसान से बचाना और भावी पीढ़ी के लिए संसाधनों का संरक्षण करना। संपोषित विकास का उद्देश्य यही होता है कि पर्यावरण को प्रदूषण से, पॉल्यूशन से बचाना और आने वाली अगली पीढ़ी के लिए जो प्राकृतिक संसाधन है, जैसे हमारा पेट्रोलियम है, कोयला है, जल है, बहुत चीजें समझाए ना, उनको बचा करके रखना। ठीक है, चलिए सेकंड में लिखेंगे कि मनुष्य की वर्तमान आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति एवं विकास को प्रोत्साहित करना। ठीक है, मनुष्य की जो मतलब कि जो उनकी वो है, तो उनको लेकर के विकास को प्रोत्साहित करना। ठीक है, उनकी आवश्यकताओं को भी पूरा करना और उनको बताना कि भैया ऐसे ऐसे करोगे तो विकास होगा। ठीक है, अरे तुम दो पेड़ काट रहे हो, कटिंग ऐसे कर रहे हो, दो पेड़ लगा भी दो, यदि चार पेड़ काट रहे हो तो तीन लगा भी दो, ऐसे करो। लेकिन आज की डेट में क्या भैया सब काटना जानते हैं, कुछ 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 काटना जानते हैं, है ना। आजकल सब सभी बच्चे ना पास होना जानते हैं, पढ़ना कोई नहीं जानता। आप लोग मेहनत कर रहे हो ना, आप लोग पता है क्या हो, समझना, गौर से समझना, 95% लोग ना इस समय खेल रहे होंगे, 95% लोग ना इस समय इधर उधर कर रहे होंगे। तुम लोग ना होशियार हो जो इस स्टेज पे हो, इस स्टेज पर आकर के पढ़ रहे हो, इस प्लेटफॉर्म को तुम लोगों ने चुना। और bioaman तो बेस्ट है ही है, हम बेस्ट है ही है, हम अच्छा पढ़ाते हैं, हमें पता है हम अच्छा पढ़ाते हैं। ठीक है, होने वाले आपके भाई भी टीचर हैं भैया। ठीक है <laughs> चलिए फिर आप लोग डालेंगे हेडिंग, अगला होगा वन्य जैव विविधता का विशिष्ट स्थल। ठीक है, वन्य जैव विविधता का विशिष्ट स्थल, वन्य जैव विविधता का विशिष्ट अक्षर स्थल। जैव विविधता क्या होती है? जीवों में पाई जाने वाली विभिन्नताएं, जैसे हमारे पृथ्वी पर बहुत ढेर सारे प्रकार के जीव पाए जाते हैं। आपका NCERT क्या लिखता है समझिएगा, वनों को जैव विविधता का विशिष्ट स्थल इसलिए कहा जाता है क्योंकि वनों में विभिन्न प्रकार के स्पीसीज बहुत संख्या में पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए हमारा मार्कर कहाँ गया, एक सेकेंड। हाँ, वन्य जैव विविधता का विशिष्ट स्थल, जो वन्य है यानी कि जो जंगल है वो जैव विविधता का विशिष्ट स्थल है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि, क्योंकि क्या होता है, क्योंकि वन्य में जीवों या स्पीसीज, या स्पीसीज, स्पीसीज का मतलब क्या होता है, बहुत ढेर ढेर प्रकार के जीव। अब जैसे जंगल जाओगे तो क्या एक दो जीव मिलेगा क्या, कि हाथी घोड़ा बस मिलेगा, बाकी कुछ मिलेगा ही नहीं यार। जंगल जाओगे तो बहुत ढेर सारे स्पीसीज मिलेंगे और वो भी स्पीसीज बहुत संख्या में पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? बहुत संख्या में पाए जाते हैं। ठीक है, इसीलिए वन्य को, जो जंगल है, ठीक है, वन्य को, जंगल को क्या बोलते हैं? जैव विविधता का विशिष्ट स्थल बोलते हैं। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, वन्य की कटाई कर रहे हैं। जब वन्य की हम लोग कटाई करेंगे तो क्या होगा, ये सारे स्पीसीज पाएंगे नहीं। अभी हम लोग पता है क्या पढ़ेंगे, अभी हम लोग चिपको आंदोलन पढ़ेंगे, ठीक है, बहुत बहुत अच्छी अच्छी चीजें पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ठीक है, ये हो गया आपका। अब नीचे लिखेंगे जैसे जीवाणु, कवक, पुष्प, पादप, कीट, पक्षी, सरीसृप। वन्य में क्या क्या पाया जाता है, जो जो जंगल में पाया जाता हो वो वो लिख दो। ठीक है, वो वो मतलब छोटा से छोटा लिखो, बड़ा से बड़ा लिखो। बड़ा में हो गया हाथी, छोटा में हो गया कवक, जीवाणु। अब सारे नाम आप लोग लिखो, बताओ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ जंगल में क्या क्या पाया जाता है। जितने जितनी चीजें पाई जाती हैं ना जंगल में कमेंट करके बताओ, जिसके कमेंट ज्यादा होंगे ना उसको हाईलाइट करके उसके ऊपर एक वीडियो बनाएंगे। चलो, तुम लोगों के लिए एक बहुत अच्छा पॉइंट है, तुम लोग अपना अपने नाम का ना एक ब्रांड वैल्यू करा सकते हो bioaman के साथ। ठीक है, आप लोग बताएंगे जंगल में क्या क्या पाया जाता है, जो बच्चा ज्यादा बताएगा, और कैसे बताएंगे, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर ऐसे करके। जिस बच्चे का ज्यादा कमेंट होगा ना, ज्यादा ज्यादा चीजें वो बताएगा ना, उसको हम लोग हाईलाइट करेंगे, उसको हम लोग कमेंट में उसका एक वीडियो बना के यूट्यूब पर डालेंगे। ठीक है, चलिए अब आता है जैव विविधता के नष्ट होने का परिणाम। हेडिंग डालिएंगे, हेडिंग डालेंगे आप लोग, जैव विविधता के नष्ट होने का परिणाम। ठीक है, तो क्या करूं, इसको मैं मिटा दूं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, मिटा दें, चलो बहुत हो गया लगता है क्या। हम्म, ये लो, ये गया मिट। अब बड़ा सिंपल चीजें हैं यार, लिखो जैव विविधता के नष्ट होने का परिणाम। तो लिखो <coughs> देखिए हेडिंग क्या है, जैव विविधता के नष्ट होने का परिणाम, ठीक है, जैव विविधता के नष्ट होने का परिणाम। अब ये बताओ, हमने बोल दिया कि जो वन्य है, जो जंगल है, वहां पर क्या पाई जाती है, वहां पर जैव विविधता पाई जाती है, यानी कि वहां पर बहुत ढेर सारे जीव पाए जाते हैं। अब चाचा हमको पता है वहां पर बहुत ढेर सारे जीव पाए जाएंगे, हम लोग क्या कर रहे हैं, लगातार जंगलों की कटाई कर रहे हैं, और जब जंगल को हम लगातार काटेंगे तो क्या होगा, जैव विविधता हमारी नष्ट हो जाएगी। और यदि जैव विविधता नष्ट हो गई, ढेर ढेर प्रकार के जीव नष्ट हो गए, तो क्या होगा बताइए। इसके पहले के चैप्टर में मैंने आपको पढ़ाया था ना, खाद्य जाल, खाद्य श्रृंखला, यानी कि ये जीव को ये खाता है, फिर इसको ये खाता है, फिर इसको ये खाता है, फिर इसको ये खाता है। अगर ये जीव मर जाएगा तो इसको नहीं खाएगा, और ये भी मर जाएगा तो ये क्या खाएगा, ये भी मर जाएगा। यानी कि ये जो पूरा हमारा जो पारिस्थितिकी तंत्र है ना, पारिस्थितिकी तंत्र, वो क्या हो जाएगा, वो डगमगा जाता है। अब सोचो पृथ्वी से घास हट जाए तो जो प्राथमिक उपभोक्ता है वो क्या खाएगा? जब प्राथमिक उपभोक्ता कुछ खाएगा नहीं तो द्वितीयक उपभोक्ता किसको खाएगा, बताइए। सोचो ना, दिमाग लगाओ। <coughs> हमारा दिमाग ही बस मत चलाओ, अपना भी कुछ चलाओ ना। चलो सेकंड लिखिए इसमें, जैव विविधता के नष्ट होने का परिणाम। NCERT बोलता है जैव विविधता के नष्ट होने से पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो जाएगा, क्योंकि किसी पारिस्थितिकी तंत्र में स्थित जैविक, जैविक और अजैव, ठीक है, जैव और अजैव घटक उस पारिस्थितिकी सं-, पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन को बनाए रखते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में क्या पाए जाते हैं, जैव घटक, और क्या पाए जाते हैं, और पाए जाते हैं आपके अजैव घटक, ठीक है, जैव घटक और अजैव घटक आपके हमारे पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए फिर आप लोग हेडिंग डालेंगे, मानव गतिविधियां जो वनों को प्रभावित करती हैं, ठीक है। आपसे पूछ लिया जाएगा कि जो मानव होते हैं, मानव की कोई ऐसी गतिविधियों को बताओ जो वनों को प्रभावित करती हो, जो जंगलों को प्रभावित करती हो। तो पहला लिखेंगे, स्थानीय लोग ईंधन के लिए जलावन लकड़ी की काफी मात्रा में उपयोग करते हैं, पहला नंबर। कैसे? जो स्थानीय लोग होते हैं, जंगल के आसपास के लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, आ, ज-, जो लकड़ी जलाने वाली होती है, जिससे वो लोग खाना बनाते हैं, शादी ब्याह करते हैं, पार्टी करते हैं, ठीक है, शादी भी करते हैं चाचा, पार्टी भी करते हैं, क्या करते हैं, जंगल से तो लकड़ी लाते हैं, जंगल का लकड़ी का भंडार हैगा, <laughs> है ना, जंगल से लकड़ी भी लाते, उसको दान वान भी करते हैं, उन लोगों को दान भी देते हैं, ले, ले तू लेता जा लकड़ी, ठीक है। सेकंड नंबर लिखो, झोपड़ी बनाने के लिए, दरवाजा बनाने के लिए, भंडारण के लिए लकड़ी का उपयोग करते जंगल से। कौन करते हैं? मानव, यानी कि जो मानव हैं, जो ह्यूमंस हैं, वो भी जंगल को प्रभावित कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? जंगल को वो भी प्रभावित कर रहे हैं, यानी कि मानव भी थोड़ा सा हरामी टाइप के हैं, है ना, <laughs> है ना। चलिए तीसरा नंबर लिखेंगे, खेती के औजार एवं अन्य उपयोगी साधन मानव वन से प्राप्त करते हैं, ठीक है। खेती के औजार, जैसे आप लोग देखें, जैसे आपका ए, हर जो हल होता है ना, हल पहले चलता था, हल लकड़ी का होता था, और बहुत ढेर सी ढेर सारी चीजें। हमारा दरवाजा लकड़ी का होता है, लकड़ी कहाँ से? जंगल से आती है, है ना। बहुत ढेर सारी चीजें हम लकड़ी का यूज कर, लकड़ी की तखत, लकड़ी का ये, लकड़ी की वो, लकड़ी की ये, बहुत ढेर सारी चीजें होती है ना लकड़ी की। ये सब चीजें क्या होती हैं? हम लोग जंगल को प्रभावित कर रहे हैं। हमने पैसा दिया, खरीद लिया, लकड़ी खरीदा ना भैया, लकड़ी खरीदा तो जंगल तो प्रभावित हुआ ना। तुमने पैसा से खरीदा लेकिन वो जंगल तो काट के लाया ना, लकड़ी घर में थोड़ी ना बना लिया। सोचो गेम कैसे चलता है यार, पूरी दुनिया किस प्रकार से वर्क करती है, बहुत अपॉर्चुनिटी है यार। <coughs> चौथा नंबर लिखो, यदि मानव जान जाए ये वाला पेड़ है, ये वाले पेड़ से इस रोग को ठीक किया जा सकता है, वो मानव सब में बता देगा और वो पेड़वा को वहां से उठा ले जाएंगे। चौथा नंबर है, औषधि और पशुओं का चारा वन से प्राप्त करते हैं। मानव क्या करते हैं? मानव जो औषधि होती है, जो मेडिसिन होती हैं, है ना, पहले पहले आप लोगों को पता ही है, पहले हमारे देश में इंडिया में क्या चलता था? आयुर्वेद चलता था। और आयुर्वेद से क्या, आयुर्वेदिक डॉक्टर होते थे। आयुर्वेदिक डॉक्टर घास फूस से इलाज करते थे। घास फूस कहाँ से लाते थे? जंगल से लाते थे। और जंगल से चारा भी लाएंगे। जंगल भैया कोई बहुत बड़ा खजाना थोड़ी ना है, जो चीजें जंगल से ले आओ, जंगल को काट भी रहे हो, जंगल से सामान भी ला रहे हो, जंगल पर डिपेंड भी हो रहे हो, अरे भैया काका करोगे? इसलिए जंगल को बचाओ, जंगल को बचाओ, ठीक है। बचाओगे ना? प्रॉमिस करो सभी बच्चे, प्रॉमिस करो, जिंदगी में एक एक पेड़ लगा दो, ठीक है, एक एक पेड़ लगा दो। फिर लिखो, अम्लीय वर्षा का वनों एवं कृषि पर प्रभाव, हेडिंग है अम्लीय वर्षा का, ठीक है, अम्लीय वर्षा का वनों एवं कृषि पर प्रभाव। अब भैया ये बताओ, तुम हमको बड़ा कॉमन सी चीजें बताओ, अम्लीय वर्षा क्या होती है? अम्लीय वर्षा जब वायु में बहुत ज्यादा प्रदूषण होता है तो क्या होती है, सभी धातु, वो जो कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि जो ऑक्साइड होते हैं ना, वो जाकर के ऊपर बैठ जाते हैं, फिर वो नीचे गिरते हैं। जब वो नीचे गिरते हैं तो वनों पर, वनों पर क्या होता है, जंगल और कृषि पर यानी कि खेतों में, खेतों में होने वाली फसलों पर वो क्या अपना प्रभाव डालते हैं, वो एक प्रकार के विषैले विषैले जल होते हैं, है ना, विषैले जल यानी कि जल में विष मिला करके उनको डाल दिया गया। और सोचो जब जल में विष मिला करके पौधों को डालोगे तो पौधे क्या हो जाएंगे, पौधे नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग इसमें लिखेंगे कि जब वर्षा होती है तो सल्फर, तो सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड बिजली के चमकने के कारण पानी में घुल जाते हैं, जो तेजाब के रूप में वर्षा के साथ नीचे पृथ्वी पर गिरते हैं, इसे अम्ल वर्षा कहते हैं। और ये सल्फर और सल्फर और आपके नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है नीचे पृथ्वी से जाते हैं, इनके साथ कार्बन मोनोऑक्साइड रहती है, कार्बन डाइऑक्साइड रहती है ना, बहुत ढेर सारी चीजें रहती हैं। फिर लिखेंगे कि अम्ल वर्षा कृषि उत्पादकता तथा वनों को प्रभावित करते हैं तथा जब ये अम्ल हरे पत्तों पर पड़ते हैं, जब ऊपर से एसिड हरे पत्तों पर पड़ेगा तो क्या होगा, तो पत्तों के साथ साथ पौधा भी सूख जाता है। अब समझो ये एक पौधा है, इसमें ये एसिड पड़ा तो क्या वो पौधा एक टाइम आया ये सूख गया, सूख के गिर गया, पौधे का नाम निशान खत्म हो गया। तो अम्ल वर्षा भी हमारे लिए खतरनाक है, सोचो खतरनाक है ना, बिल्कुल खतरनाक है। अब आता है हमारा चिपको आंदोलन। क्या आता है, चिपको आंदोलन। ये बड़ा अच्छा चीज है, ये इस चैप्टर का ना सबसे अच्छा चीज पढ़ने के लिए है ना, काफी बेहतरीन सा ये है चिपको आंदोलन। तो हमें लग रहा है कुछ बच्चे ऐसे बोल दें चिपको आंदोलन, यानी कि ऐसा आंदोलन जिसमें लोग चिपक जाते हैं, वही आंदोलन होता है, वही आंदोलन होता है क्या? नहीं, चिपको आंदोलन होता है, बिल्कुल सही कह रहे हो आप, इसमें चिपकते हैं लोग, लेकिन लोग चिपकते लोगों के साथ नहीं कि, कि कोई किसी के साथ चिपक जाए, नहीं, पेड़ों के साथ चिपकते हैं। किसके साथ बच्चे? पेड़ों के साथ। तो देखिए NCERT क्या लिखता है कि यह आंदोलन कहाँ हुआ था, गढ़वाल के रेनी नामक गांव में हुआ था। ये जो आंदोलन था वो कहाँ पर हुआ था, गढ़वाल के रेनी गांव में, ठीक है, ठीक है, ये जम्मू कश्मीर की तरफ, हिमालय की तरफ पड़ता है, ठीक है। गढ़वाल के रेनी नामक गांव में हुआ था और ये आंदोलन सन 1970 में हुआ था, ठीक है। 1970 के प्रारंभिक, प्रारंभिक दशक में हुआ था। 1970 के प्रारंभिक दशक, दशक में चिपको आंदोलन हुआ था। अब आप लोग लिखेंगे इसके बारे में कि जो लकड़ी के ठेकेदार होते हैं ना, लकड़ी के माफिया, लकड़ी के ठेकेदारों ने गांव के समीप के वृक्षों को काट रहे थे और वो लगातार ना आधाधुंध कटाई कर रहे थे, थोड़ी ताड़ी नहीं कि दो चार तो पेड़ काट के छोड़ दे, नहीं, आधाधुंध कटाई कर रहे थे। अब देखो, एक दिन जब गांव के सभी पुरुष गांव के बाहर गए थे तो तभी ठेकेदारों के आदमी आकर के मनमानी करने लगे और पेड़ों को काटने लगे। अब देखो, जब वहां पर काटने लगे तो वहां पर क्या हुआ, परंतु वहां की महिलाओं ने पेड़ों को अपनी बाहों में भर लिया और पेड़ों को काटने से रोका। तुम सोच सकते हो 1970 की महिलाएं का जो दिमाग था ना वो कितना कार्य कर रहा था। सोचो 1970 के समय वो प्रकृति के बारे में सोच रही हैं, वो प्रकृति के बारे में सोच रही थी, लेकिन आज की मैं कहता हूँ 90% फीमेल्स ना सिर्फ अपने बारे में सोचती, प्रकृति की तो उनको कोई चिंता ही नहीं है। सोचो, बताओ, अब यहाँ पे कहा जा सकता है कि आप लोग ज्यादा पढ़े लिखे हैं, ये 1970 वाली महिलाएं ज्यादा पढ़ी थी। बिल्कुल ये 1970 वाली महिला ज्यादा पढ़ी थी, मैं कहता हूं। अभी आप लोग हैं, कितने पेड़ आप लोगों ने लगाया, क्या किया प्रकृति के लिए? कुछ नहीं किए। सब लोग कूड़ा फैलाते हैं, बाहर फेंक आते हैं। कितना गंदगी हम लोग बाहर फैलाते हैं, अपने घर को साफ सफाई करते हैं, बाहर के घर को ना, बाहर के घर वाले को गंदा कराते हैं, अपना घर का कूड़ा बगल वाले घर में डाल आते हैं। लेकिन ये सब चीजें गंदी हैं, इनको सुधारना पड़ेगा और इसको सुधारने के लिए मेंटालिटी बिल्ड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो सोचो, बड़ा क्लोजली सोचो कि 1970 में उन जो महिलाएं थी कितना अटेंटिव थी, कितना सोच रही थी कि पेड़ है हमारे लिए लाभदायक है, हमको वायु देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, है ना, छांव देते हैं, बहुत ढेर सारी चीजें देते हैं, फल फ्रूट देते हैं, है ना। तो चिपको आंदोलन ऐसे ही हुआ, महिलाओं ने उनको क्या अपनी बाहों में भर लिया। अंततः ठेकेदारों को अपना काम बंद करना पड़ा, इसलिए इसे चिपको आंदोलन कहा गया था, क्योंकि इन्होंने चिपक गया था। और समझिएगा, यह आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा ने प्रारंभ किया, ठीक है। यह आंदोलन किसने किया? सुंदरलाल बहुगुणा ने प्रारंभ किया। पूछ लिया जाता है कि चिपको आंदोलन का नेतृत्व किसने किया, चिपको आंदोलन को किसने मतलब चालू किया, तो हम लोग बोलेंगे सुंदरलाल बहुगुणा। क्या बोलेंगे? सुंदरलाल बहुगुणा। अब आप लोग देख लीजिए, एक चिपको आंदोलन ये है, एक आंदोलन और हुआ था और वो आंदोलन की थी अमृता देवी बिश्नोई। क्या किए थे? अमृता देवी बिश्नोई। तो ऊपर का जो भी है थोड़ा थोड़ी उसको तुम लोग लिख लो, ठीक है, ऊपर को मिटा दे। देखो, एक आंदोलन और हुआ था अमृता देवी बिश्नोई। तो हम लोगों को आज, आज मतलब जो प्रकृति के लिए अच्छा काम करता है उसको मिलता है अमृता देवी, अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार मिलता है, ठीक है। ये क्यों मिलता है तो देखिएगा, अमृता देवी बिश्नोई राष्ट्रीय भारत सरकार द्वारा जैव संरक्षण के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। किस लिए दिया जाता है? राष्ट्रीय जैव संरक्षण के द्वारा भारत से, मतलब कि भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है इस पुरस्कार को, ठीक है। और इस पुरस्कार का नाम है अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार। यह पुरस्कार अमृता देवी बिश्नोई की याद में दिया जाता है, जिन्होंने सन 1731 में, कब किया था? 1731 में, और ये 1770 में, यानी कि इन्होंने क्या किया था सन 1731 में राजस्थान के जोधपुर, ठीक है, समझना, राजस्थान के जोधपुर, ठीक है, जोधपुर पड़ता है वहां पे। और जोधपुर का एक गांव है, उस गांव को बोलते हैं खेजराली, ठीक है, क्या बोलते हैं? खेजराली गांव, खेजराली गांव। वहां पे कौन से पेड़ पाए जाते हैं? खेजरी के पेड़ पाए जाते हैं, ठीक है, खेजरी वृक्षों, ठीक है। तो क्या होता है, राजस्थान के जोधपुर के खेजराली गांव के खेजरी वृक्षों को बचाने हेतु, ठीक है, यहाँ पर खेजरी, खेज, खेजराली गांव में खेजरी वृक्ष पाए जाते हैं। और यहाँ का जो राजा था ना, वो ऑर्डर देता है वृक्ष को काटो। वृक्ष काटते काटते खेजरी गांव तक पहुंच जाते हैं और खेजरी गांव के वृक्ष को काटने लगते हैं। अब खेजरी गांव के जो वृक्ष काट रहे थे, वहां पर एक महिला बाहर निकल के आती जिसका नाम होता है अमृता देवी बिश्नोई। वो रोकती है और कोई नहीं रुकता है। तो अमृता देवी बिश्नोई के नेतृत्व में वो क्या करती है, पेड़ों को पकड़ के चिपक जाती, पेड़ों में अपने आप को लपेट लेती है। इसके कारण से सन वो सॉरी तीन सौ तिरसठ लोगों की जान गई, लोगों की जान गई। राजा के नौकर काटने आए, महिलाओं ने चपक लिया, राजा से पूछा, राजा ने ऑर्डर दे दिया काट दो उनको भी, उनको भी काट दिया, उनको भी काट दिया। जब राजा ने देखा भैया पांच कट गए, दस कट गए, बीस कट गए, अब रुक ही नहीं रहे हैं, पचास कट गए अब रुक ही नहीं रहे, सौ कट गए अब रुक ही नहीं रहे, अब क्या होगा, अब क्या होगा, तीन सौ कट गए, तीन सौ तिरसठ कट गए। राजा को अंत में हार माननी पड़ी और वृक्षों को, खेजरी वृक्षों को रोकना पड़ा। और खेजरी वृक्ष उस समय बहुत मतलब कॉस्टली होते थे, बहुत महंगे होते थे, ठीक है, और उनका प्रयोग राजमहलों में किया जाता था। सोचो, यानी कि तीन सौ तिरसठ लोग ना प्रकृति के लिए उन्होंने जान दे दिया, यानी कि वो प्रकृति के लिए पैदा हुए थे। आज हम लोग प्रकृति के लिए कुछ काम नहीं करते हैं। यदि हम अपनी प्रकृति को बचाएंगे तो प्रकृति हमें बचाएगी, अन्यथा प्रकृति बचाने वाली नहीं है, विनाश कर देगी सबको। कोरोना महामारी आप लोग देख चुके हैं, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट हमारा जल संग्रहण। क्या आता है? जल संग्रहण। तो इन दोनों चीज को याद रखना कि चिपको आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा ने किया था, ठीक है। ये कहां पर हुआ था? ये हुआ था गढ़वाल में, रानी गांव में। और एक होता है अमृता देवी बिश्नोई, जिन्होंने राजस्थान के जोधपुर में खेजराली गांव में खेजरी बच्चों को काटने से रोका था, <coughs> ठीक है। लिखेंगे जल संग्रहण। जल जल संग्रह जल संग्रहण में आप लोग लिखेंगे कि इसका उद्देश्य है जल की बूंदों का संरक्षण करना, जिससे जलाशय में कुओं, नदियों इत्यादि का जल स्तर बढ़ाया जा सके। जल संग्रहण में क्या किया जाता है? जल को एकत्र किया जाता है, जिससे जैसे जल यहाँ यहाँ इतना पड़ा है, अब इसको हम लोग यहाँ पे मिट्टी में एकत्र कर दें, ये देखो अब ये सूख जाएगा तो क्या होगा, जल स्तर बढ़ जाएगा, सोचो, ठीक है। फिर होता है भूमि एवं जल के प्रारंभिक स्रोत का विकास करना। जल संग्रहण क्यों किया जाता है? कि भूमि एवं जल के जल के प्रारंभिक स्रोतों का, जल के प्रारंभिक स्रोतों का विकास करना, ठीक है, इसका विकास किया जाता है जल संग्रहण में। चलिए आता है अब जल संभर प्रबंधन। आपका NCERT बोलता है जल संभर प्रबंधन, यानी कि जो जल संभर है उसका प्रबंधन किया जाता है, उसका रखरखाव किया जाता है, उसका बचाव किया जाता है। लिखेंगे जल संभर प्रबंधन में मिट्टी एवं जल संरक्षण पर जोर दिया जाता है, ठीक है, मिट्टी पर जोर जोर दिया जाता है और जल संरक्षण पर जोर दिया जाता है, जिससे कि जैव मात्रा उत्पादन में वृद्धि हो सके, ठीक है, जिससे कि जैव मात्रा, ठीक है, जैव मात्रा के उत्पादन में वृद्धि हो सके, छोटे छोटे जीव हैं उनका विकास लगभग होता रहे, जैव मात्रा के उत्पादन में वृद्धि हो सके। इसका प्रमुख उद्देश्य भूमि एवं प्राथमिक स्रोतों का विकास है, ठीक है। जो जल संभर प्रबंधन है इसका जो उद्देश्य है वो भूमि एवं जल के प्राथमिक स्रोतों का विकास है। फिर आगे लिखेंगे पादपों एवं जंतुओं के द्वितीयक संसाधनों के उत्पादन में वृद्धि इस प्रकार करना जिससे कि पारिस्थितिकी असंतुलन पैदा ना हो। जल संभर प्रबंधन में पादपों और जंतुओं को इस प्रकार से मैनेज किया जाता है जिससे कि पारिस्थितिकी तंत्र में असंतुलन ना हो, ठीक है। फिर लिखेंगे जल प्रदूषण के कारण क्या क्या कारण होते हैं, वही पढ़े होंगे पुराने में, भैंस धुलते हैं, गाय धुलते हैं, खुद नहाते हैं, गंदा करते हैं, वही जल प्रदूषण है ना। अरे तो बताओ ना, वही है तो हम भी तो वही पूछ रहे हैं, हम थोड़ी ना कोई कोई अलग सा पूछने लगे तुम लोगों से, हाँ बता नहीं पा रहे हो। चलो पहला लिखो, जलाशयों में उद्योगों का कचरा ना डालें। देखो जल प्रदूषण के कारण क्या होते हैं, जलाशयों में उद्योगों का कचरा डालना, ठीक है। फिर आता है जलाशयों के नजदीक कपड़े धोना या मलमूत्र त्याग करना। अब बगल में नदी है वहीं पे कपड़े धो लाए जाके, और उधर ही बगल में निपट आए, है ना, बाथरूम वाथरूम कर दिए, है ना। फिर आता है जलाशयों में वांछित पदार्थ डालना, अवांछित पदार्थ डालना, खराब पदार्थ कूड़ा करकट खाए, चिप्स बगल में खा रहे थे ऐसे कोई फेंक दिए पनिया में, बही गया। ये सब चीजें गंदी चीजें होते हैं। नदियों में मृत जीवों को बहाना, यही तो सब मुख्य कारण है। नदी में गंदे जीव को बहा दोगे, है ना, मृत जीव को बहा दोगे, लोग मर जाते हैं, उनको जाके डाल जाते पानी में, पानी बैक्टीरिया होगा, लोग उसको जाएंगे नहाएंगे, टच होगा, नुकसान पहुंचाएगा, है ना, इससे जल प्रदूषण होता है। अब देखो यहाँ पे कारण था, मैंने क्या बताया कारण। अब आप लोग इसको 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 ऐसे लिख सकते हैं कि जल प्रदूषण को रोकने के उपाय, रोकने के उपाय में क्या लिखेंगे कि जलाशयों में उद्योगों का कचरा ना डालें, जलाशयों के नजदीक कपड़े ना धोएं, जलाशयों के नजदीक मलमूत्र ना त्याग करें, जलाशयों में वांछित पदार्थ ना डालें, नदियों में मृत जीव को ना डालें। दोहरा लाभ, तेहरा लाभ, है ना, बहुत ढेर सारे लाभ हो गए हमारे। अब आता है हमारा जीवाश्म ईंधन। क्या आता है हमारा नेक्स्ट आता है हमारा जीवाश्म ईंधन। तो इसको मिटा दे थोड़ा सा, फिर हम लोग आगे बढ़े। चलिए इसको लिख लिए होंगे आप लोग।
अब बस थोड़ा सा बचा है, ठीक है, अब ये खत्म होने वाला है आपका चैप्टर। और देखो जितने बच्चे टेंथ में है ना, वो पहले तो bioaman motivation चैनल को सपोर्ट करेंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और दूसरी चीज़ हम आपको बता दें कि जो टेंथ के जो वीडियोस है ना, class 10th science नाम से एक प्लेलिस्ट है, ठीक है, प्लेलिस्ट है, और एक प्लेलिस्ट है class 10th इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के नाम से, और वो क्वेश्चन में वहाँ पे ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैं करवाया हूँ, ठीक है, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है। अब आते हैं हमारे जीवाश्म ईंधन, ठीक है। जीवाश्म ईंधन क्या होता है? ऐसा ईंधन जो जीवों द्वारा प्राप्त होता है। जब पहले करोड़ों वर्ष पहले क्या हुआ, पृथ्वी में उथल पुथल हुआ, और उथल पुथल के कारण पेड़ पौधे और जो जीव जंतु थे वो क्या हुए, पृथ्वी में दब गए, और पृथ्वी में दब गए, कुछ वर्षों बाद वो जीवाश्म ईंधन में बदल गए। लिखेंगे पेड़ पौधे एवं जंतुओं के अवशेष से बने ईंधन को जीवाश्म ईंधन कहते हैं, जैसे पेट्रोलियम और कोयला। फिर आगे बढ़ेंगे, नंबर एक, जीवाश्म ईंधन अर्थात कोयला एवं पेट्रोलियम जो ऊर्जा के प्रमुख स्रोत हैं। आज हम लोग देखते हैं जो कोयला होता है या फिर जो पेट्रोलियम होता है वो क्या होता है, ऊर्जा का प्रमुख स्रोत होता है। यानी कि जो ऊर्जा ली जाती है वो ऊर्जा का ना प्राथमिक भंडार होता है। आज पेट्रोलियम रोक दिया जाए ना, देखो कितने लाभ, कितने हानि हो जाएगी। कोयला उपयोग हम लोग नहीं करते, बिजली बनाने में बहुत कोयला लगता है, ट्रकों ट्रक कोयला लगता है, एकदम ज्यादा ट्रक एकदम तुरंत वो कर देता है, दो मिनट में कोयला खत्म, फिर अलाओ कोयला। तो ये ऊर्जा के प्रमुख स्रोत है। जैसे पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत कौन है, सूर्य है। इसी तरह जो जीवाश्म ईंधन है वो क्या है, ऊर्जा के प्रमुख <coughs> स्रोत है। बच्चों देखो, सबसे पहले बताओ, सभी बच्चे वीडियो को लाइक कर दो यार, सच में कहता हूँ कर दो, मजाक ना करो, वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। दूसरा नंबर लिखो, कोयला और पेट्रोलियम से ऊर्जा प्राप्त करके हम दैनिक ऊर्जा आवश्यकता को पूर्ति करते तथा जीवन उपयोगी पदार्थ के उत्पादन हेतु कर रहे हैं, ठीक है। गाड़ी में तेल डाला, गाड़ी से चले गए, हमने अपनी ऊर्जा को बचा लिया, लेकिन पेट्रोलियम ऊर्जा खर्चा कर दिया। फिर लिखिए, आज के समय, आज के समय भी हम अपनी ऊर्जा का खपत का सत्तर परसेंट हिस्सा कोयला और पेट्रोलियम पर निर्भर है, ठीक है। सत्तर परसेंट हिस्सा कोयला और पेट्रोलियम पर निर्भर। समझ लो अगर पेट्रोल बंद हो जाए ना, एक दिन पेट्रोल बंद, बंद हो जाए ना, सोचो करोड़ों का घाटा हो जाता है। यहाँ वहाँ ट्रांसपोर्ट सीधे, ट्रांसपोर्ट का काम सीधे पेट्रोलियम के द्वारा होता है। फिर लिखिए, जीवाश्म ईंधनों के उपयोग से होने वाली हानियां। जो ये जीवाश्म ईंधन है इसका उपयोग करते, इससे हानियां क्या होती है, लिखिए वायु प्रदूषण। पहला हेडिंग लिए वायु प्रदूषण। क्या हेडिंग डालोगे, हेडिंग क्या बनाओगे बच्चे, जीवाश्म ईंधन में डालो पहला वायु प्रदूषण। जब ये जीवाश्म ईंधन को डलाओगे, ये चचा तुम्हारी गाड़ी है, ये तुम बैठे हो, चला रहे हो, ये तुम्हारे गाड़ी का साइलेंसर है, तो यहाँ पे क्या निकलेगा, यहाँ पे वायु निकलेगा और वो वायु वायु प्रदूषण करेगा। तो लिखिए वायु प्रदूषण, लिखिए जीवाश्म ईंधन जैव मात्रा से बनते हैं, ठीक है, किससे बनते हैं, जैव मात्रा से, यानी कि जीवित जीवों से बनते हैं, है ना, जीवित जीव जब दबते तभी बनते हैं। फिर लिखो जिनमें कार्बन के अतिरिक्त हाइड्रोजन, नाइट्रोजन एवं सल्फर भी होते हैं, जिन्हें जलाया जाता है, और जब इनको जलाया जाता है तो carbon dioxide, hydrogen, carbon dioxide, H two और N O two, S O two बनते हैं, ठीक है, C O two, C O, H two O, N O two, S O two आदि सब चीज़ें बनते हैं जब इनको जलाया जाता है। तो अब ये सब चीज़ें कहाँ से, यहाँ से निकलती हैं और ये कहाँ जाती, सीधे, ये सीधे जाती हैं पर्यावरण में, वातावरण में, जो वायु प्रदूषण का कारण बनाता है। और दूसरा नंबर क्या होता है हमको, दूसरा नंबर जब वायु प्रदूषण होती है तो हमको क्या होती है, बीमारियां होती हैं, ठीक है। देख लीजिए कि इनमें श्वसन संबंधी बीमारियां होती हैं। जब हम इसको जलाएंगे ना तो हमको क्या होगा, हमको श्वसन, हमको श्वसन संबंधी बीमारी होगी, ठीक है। श्वसन संबंधी बीमारी जैसे हो गया दमा हो गया, है ना, सांस लेने में दमा हो गया, और अन्य फेफड़ा की बीमारी, ठीक है, ये सब चीजें होती हैं। वायु प्रदूषण, जब वायु में ज्यादा प्रदूषण होता है तो क्या होता है, <coughs> है ना, हमको खांसी आती है। जैसे देखो हमको खांसी आने लगी, ये मत कह देना कि है ना कि सर जी आपो तो किए हो, है ना, bioaman में आप भी तो किए हो, है आपको वायु प्रदूषण हो गया, बिल्कुल हो गया, है ना। तो चलो आज का चैप्टर हम लोगों का यहीं पर समाप्त हो गया है। और देखो जो class 10th है आप लोग class 10 science के ना, उसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैनल की प्लेलिस्ट पर अपलोड है, और वो प्लेलिस्ट को आप लोग जाकर के चेक करो, प्लेलिस्ट पर जाकर के वीडियोस को देखो, ठीक है। आप लोग प्लेलिस्ट देख लिया करो बच्चे, हम्म, तो चलो ठीक है, पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, फिर मिलते हैं अगले वीडियो पर। और अगर कुछ भी डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे कमेंट कर देंगे, और वीडियो तो सभी बच्चे लाइक करेंगे। कोई दिक्कत होगी इंस्टाग्राम पर आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं, करेंगे, ठीक है। चलिए इंस्टाग्राम आईडी के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी दी गई है। तो चलो पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, wish you all the best, thank you.